तो आज उनी जूलाई है अज संडे का दिन है और एक सेस्ट जो मुझे अच्छा लग रहा है वह है मोर्फन लबरेटरीस फर्मा स्टॉक से विलंग करता है और एक कंट्लिवास अब एक ट्रेंड में दीख रहा है जहां यह 52 एकलो साथ बाइक साथ बीस से 52 34 है और यह कहीं 21 दिन का 24 उलपे जो निरेश पूंचने वाना है सिंपल मुविंग अबरेज 50-200 अलेडिक रहा है एक देड़ सो भी क्रॉस है और दोसों भी सिंपल मुविंग अबरेज को दोसों को क्रॉस करके अगर आप दिखेंगे तिनके दोसों का जो उनीस उन्पय उन्चास पैसा है मुविंग अबरेज उसको भी क्रॉस किया हुआ है और 22 उलपे जो 9 डेज का भी है उसको 22 उलपे का सिंपल मुविंग अबरेज है इसे भी क्रोस करते हुए 22 उलपे 70 पैसे क्यास पर सभी क्लोजिंग दिया हुआ है तो कही ना कहीं यह इसमें अच्छा एक बोल्ट रंड रहा है और एक और पोजिशन देखने को मिल रही है यह इस एक पहले बहुत पहले इसमें एक हई पोजिशन बनी थी यहां पर आ जाकर कि आपको बना था 2018 के असपस और सेम वाल्यूम से अभी यहां पर आप देखेंगे यह वाल्यूम बना है और अच्छी कासी डिलेवरी और यह चोटा-चोटा-चोटा-चोटा आपको सिल कोजिशन दिक रहा है मिसको है अपको यह पे अपर लोग बन रहा है यहां लो इसी चीज है अच्छा सूब और मुंस प्रफ़िब आभी यह अगर देखें के यहां प्रफ़िए यहां पर यहीं से वापस एक अप ले रहा है तो देली में आप को यहां पे देखेंगे तधार है तो कहीं एक अच्छा पैटर्न दीख रहा हैं जिरूर इसे बूलेगे लगाना चाहते हैं लांग टर्म के लिए तो 19 रुप्य उन्चास पर सब्सक्राइब करें अगर यह उन्चास पर सब्सक्राइब को तोड़ता है तो वापस एक बार थोड़ा डाउन फॉल इसमें जा सकता है लेकि जिसकी सम्मावना कम है और बहुत से बहुत तो यहां पर आपको देगा और यह वापस अपने हाई को जो है पहला है जो इसका 36 रुपया फिर आगे जाके 30 रुपय के और जाते हुए दीख सब्सक्राइब है और उसका एक जो रीजन है उसमें जो फाइनेंशल रीजन जो सबसे अच्छा समझ में आ रहा है वह एक आ रहा है कि यह वापस इसका सेल देखेंगे तो जो 207 क्रोड के आसपस मेंटेन है और इबिटा कहीं जो अपरेटिंग प्राफिट है वो 10,19,20 जो पुराने इसके थे वहीं पे जाकर कि वापस अपने आपको 19 क्रोड का ला रहा है और 9% की इबिटा अपरेटिंग प्राफिट माज के बोरिंग नहींघेंगे इंटरेस्ट कम आएगा इसतल और हो सकता है यह रिटरन कर रहे हैं और जहां तक बात है सेर ओल्डिंग पोजीशन की तो सेर ओल्डिंग पोजीशन में कोई खास चेंच नेगे को भी आगरभी नहीं दखा हुआ है प्रमोटर 34 परसेंट है एफाई 4.07 है इंसरेंस कम्पनी 4.82 है और हाइस पॉल्डिक जो से रोल्डिंग में फिन फोल्ड ओबर्सीज लिम्टेट 8.566 परसेंट का है इंडिविजल का 41 परसेंट है अनन इस्ट्विशन जो है वह अभी भी इसमें पोजीशन थोड़ी बढ़ तक का भाव जाते हैं आपको कमिंग रिशेंटली देख सकता है और इसमें सबसे अच्छी चीज जो है जो बताने वाली है जो देखने वाली है कि डिलेवरी कोजीशन भी जो है यहां पर देखेंगे अब रिशेंटली 16-18 जून को देखिएगा एक करोड़ चौनसर्ट ला यहां पर 25 जून तक अच्छी कासी यहां पर डेलिवरी उठी हुई है और 30-65% देखेंगे डेलिवरी उठी हुई है और अब जो ट्रेडिंग हो रही है से 12-17-16 लाग आ रहा है और उसमें भी 45-52% की डेलिवरी हो रही है इससे कही ना कही मुझे दिखता है कि कोई ना अब शुद्ध सब्सक्राइब करके रख रहा है और पोजिशन में जो है को डिक पोजिशन में कहीं जा रहा है वैंक अच्छा अ यहां पर डिली बेसिस में भी देखने को मिलता है और विकली बेसिस पर उसके बाद कोई भी बहुत ज्यादा सेल सेलिंग पोजिशन नहीं दिख रहा है तो यहां पे आप अगर देखें विकली बेसिस पे भी देखें तो एक सिंपल केंडल को देखें एक यहां लो इससे बड़ा लो 15 पंद्रा पंद्रा का था और उसके बाद उपर बनाया हो गया है तो यह कहीं न कहीं एक ट्राइब जो करेगा भी यहां पे 35-36 पहला ट्राइब करेगा और इसे क्रोस करते हैं यह वापस अपना 43 के रहने में जा इसमें भी देखेंगे तो वीकली पोजिशन पे यहां पे भी कहीं न कहीं यह अच्छी कासी बॉल्यूम थी और जो इसका रेसिस्टेंस लेबल था 49 48 49 था 290 के असपास था 290 इसको यह क्रोस किया है पहली बार यहां पे आप देखेंगे तो क्रोस किया है और यहां पे भी एक कंटिन्यूस बॉल्यूम में एकोजिशन हो रही है कंटिन्यूस बॉल्यूम एबब 20 के उपर की और जारा सीडी एसल में सेंट्रल डीपोजिटी सर्विस इंडिया प्रेवट लिम्टेड तो यहां पे भी आप चाहें एक वाचलिस्ट के रूप में इसको रख सकते हैं यह सीडी एसल भी आगे 300 के तरफ जाते हुए दिख रहा है पहली बार इसने 290 के जो रेसिस्टेंस को था उसको प्रॉस किया है और 298 पे कहिने क्लोजिंग देने की कोशिस किया है जो इसका वॉल्मेटेड अब्रेज है 297.59 उसको क्रॉस करते हुए इसने 298 पे क्लोजिंग दिया है और इसका अगर 300 मुविंग सिंपल मुविंग एब्रेज देखेंगे 200 का तो 241 है कहीं न कहीं तीस दिन का भी जो इसका अब्रेज सिंपल एब्रेज है 277 आप इसका इस्टॉप लोस लागा करें लॉंग टर्म पे खड़ेगा सकते हैं और यह कहिना का यहां को जाते हुए यह वापस 300 की और जाते हुए आपको से क्रॉस किया है और यह पहला यहां पर देखेंगे तो 6720 को कि विकली बेसिस पर वहां पर इसने एक पूरा हाइब बना करके भी कि अधिस 311 का हाइब बना करके भी क्लोजिंग 291 पर ही दिया था तो 291 के स्टॉप लॉस से चाहें तो आप इसको लॉंग टर्म पर जा सकते हैं 283 आप समझे सिंपल इसन यह है कि इसमें जो वीकली वॉल्यूम हो रहा है कि वहल ग्रीन केंडल आप देखें तो बहुत ज्यादा है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौदा सिगहरा पार रहते रहे तो यह अच्छा सिगनल है कहीं ना कहीं और यह अपर लों भी देखेंगे तो यहां के बाद एक अपर लों यहां पर लगा है जैसा में आपको मॉर्फेन में बताए अगर वह यहां यहां पर भी समझाओं कि अब देखेंगे यह उपर क्यों रही जा रहा है कि अब देखेंगे अब चाहिए मैं अब्स यहां से एक ऊपर से यहां पर बन रहा क्योंपर क्यों जा रहा हिए तो यहां सा वोल्यूम भी है तो आप मॉर्फन लबरेटी और स्टी एसल पर चाहें तो अपनी लॉंग पोजिशन को वाच रख सकते हैं देख सकते हैं पेपर ट्रेट कर सकते हैं मेरा कोई भी भाइंग सेलिंग रिकॉमडिशन नहीं है यह दोनों सिगनल जो है चार्ट पे अच्छे यहां से आप ले रहा है तो पहला टार्गेट यहां पर भी 31 का ही होगा और यहां से क्रॉस करता है फिर आगे की लेबल पर यह 43 की और भी जा सकते हैं तो पहला लेबल जो है मॉर्फन में 32 31 का है पर यहां से 31 के और 200 का जो 19 लुपिस का है वो लॉंग टर्म के लिए अच्छा चार्ट पर टेंटेट बताता है मेरा कोई भी वाइन सेलिंग रेकॉमिलेशन नहीं है अटावल नहीं है आप जाए स्टडी करें व्यूबर देखें चार्ट करें वाच लिस्ट पर रखें पेपर टेट करें या अगर आपको बाइक करना हो ता आप अपने फैने नहीं है आप जाए स्टार्ट पर टेंटेशन नहीं है विडियो देखने के लिए बहुत बहुत देना है